Hello guys, welcome to Technojoy Logy. और आज की इस वीडियो में हम लोग उस स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे जो कि the most awaited smartphone है। honor ने फाइनली अमेज़न के अंदर उनका जो टीजर पेज है उसको ला लिया है, इसका लॉन्च डेट भी मेंशन कर दिया है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ honor x9b का, और ये वाला जो स्मार्टफोन है ये बहुत ही जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्या कुछ प्राइस पॉइंट रहने वाला है, इंडिया में कौन से कौन से वेरियंट के साथ लॉन्च होगा और इस फोन के अंदर क्या क्या वो specifications रहने वाले, कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को जल्दी से कर सकते हो, because ऐसी लेटेस्ट न्यूज आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इस फोन के अवेलेबिलिटी एंड लॉन्च डेट के बारे में बात करेंगे। आप जाके चेकआउट कर सकते हो, अमेज़न के ऊपर ये वाला फोन जो है ये लिस्टेड हो चुका है एंड फाइनली honor ने इसका लॉन्च डेट भी मेंशन कर दिया है। 15 फरवरी को honor अपना x9b 5G smartphone launch करने वाला है। अब जल्दी जल्दी से मैं इस फोन के specifications के बारे में बात कर लेता हूँ, जो कि इंडियन रिटेल यूनिट कैसा होने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल फोन दिखने में बहुत सही है और ये कुछ दिखने में वही Realme के कुछ 12 सीरीज के फोन्स की तरह ही गोल टाइप का कैमरा मॉड्यूल लेकर आता है। बट ये एक बात बता दूं कि ये जो फोन है ये आज से करीब 2 साल या फिर 1.5 साल पहले लॉन्च हुआ है ग्लोबल मार्केट में एंड अभी ये आपको देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि honor अपने जितने भी स्मार्टफोन लॉन्च करते हैं उन स्मार्टफोन्स को कॉपी करते हुए दूसरे ब्रांड काम करते हैं। ये चीज मैं देख पा रहा हूँ क्योंकि ये वाला जो डिजाइन है ये ही सिमिलर डिजाइन वगैरह जो अपकमिंग स्मार्टफोन्स है उनमें आ रहे हैं, बट honor ने इसको ऑलरेडी 1.5 साल पहले लॉन्च कर दिया था ग्लोबल मार्केट में। वही बैक में आपको डिजाइन जो है वो आपको लेदर में देखने को मिल जाएगा, वेगन लेदर रहेगा। साथ ही साथ आपको राउंड टाइप का कैमरा डिजाइन देखने को मिलता है। ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ ये फोन दिखने में बहुत ही अच्छा है। अब डिस्प्ले के बारे में बात की जाए तो ये इस फोन का एक हाईलाइटिंग फीचर रहने वाला है, because यहाँ पे हार्ड कोर कर्व स्क्रीन का मेंशन किया इन लोगों ने। अब वही कमाल होगा जो कि honor 90 series में हुआ था, अभी लॉन्च हुआ था ना कुछ ही दिन पहले एक फोन जिसके साथ अखरोट तोड़े जा रहे थे, बिल्कुल वही जो स्क्रीन है उसका ही इस्तेमाल किया जा रहा है और honor का खुद का जो प्रोटेक्शन ग्लास है वो भी इस्तेमाल कर रहे हैं ये लोग। एंड इस वाले स्क्रीन में आपको 1.5K का रेजोल्यूशन देखने को मिल जाएगा, फुल HD के साथ कर्व स्क्रीन रहेगा एंड साथ ही साथ 120 Hz का सुपर एमोलेड डिस्प्ले यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अब डिस्प्ले तो बहुत ही अच्छा रहता है, कर्व वाले डिस्प्ले अच्छे होते हैं बट कभी कभार गिर जाते हैं हाथों से। तो honor ने यह भी मेंशन किया है कि इस फोन के अंदर जो डिस्प्ले रहेगा वो एकदम हार्ड कोर टफ स्क्रीन के साथ आएगा, मतलब हाथ से जनरली गिर जाता है बहुत सारे लोगों की गलतियों से, तो उससे टूटने का डर नहीं रहेगा। ऐसा कुछ स्क्रीन का इन लोगों ने इस्तेमाल किया है इस वाले कर्व स्क्रीन के अंदर। वैसे कर्व स्क्रीन बहुत ज्यादा मतलब होता है ना, वैसा डर लगता है यूज करते हो, अगर गिर जाए, कहीं पे टाक लग जाए तो भाई खराब हो सकता है। तो ऐसा चीज आपको इस फोन के साथ देखने को नहीं मिलेगा, जो कि एक बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है, दूसरी कंपनियों को भी इसको अपनाना चाहिए। अब सबसे बड़ी बात तो यह है कि कंपनी ने यह भी मेंशन किया कि इंडिया में जो इंडियन रिटेल यूनिट लॉन्च होंगे honor x9b का, उसमें एक साल का एक्स्ट्रा गारंटी या फिर वारंटी आप बता सकते हो दिया जाएगा स्क्रीन पे। मतलब फोन का तो वारंटी एक साल का रहता है, साथ ही साथ आपको एक साल का डिस्प्ले वारंटी मिलेगा इस फोन के अंदर। अगर टूटता है तो मुझे नहीं लगता टूटेगा। Now RAM and रोम के बारे में बात की जाए तो ये वाला स्मार्टफोन एक ही वेरिएंट में लॉन्च किया जाएगा इंडियन मार्केट में। 12GB 256GB के साथ एक ही वेरिएंट लॉन्च किया जाएगा इंडियन मार्केट में। डुअल सिम के सपोर्ट के साथ SD card slot इस फोन में आपको देखने को नहीं मिलेगा। परफॉर्मेंस के बारे में बात की जाए तो बताया जा रहा है कि इस बार कुछ नया चमक देने वाला है honor इस फोन के अंदर। वैसे भी 1.5 साल पहले जब ग्लोबली लॉन्च हुआ था वही स्नैपड्रैगन का 6 Gen 1 same processor India में अभी तक कोई स्मार्टफोन ब्रांड जो है लॉन्च नहीं किया, बट honor इंडिया में फर्स्ट इसको लॉन्च करने वाला है और 4 nm का ये प्रोसेसर है। और अगर आप देखा जाए तो स्नैपड्रैगन 6 Gen 1 जो है वो 7s Gen 2, ये जितने भी सीरीज आते हैं ना 6 Gen 7 Gen S, ये थोड़े बहुत अपर एंड डाउन लेवल के होते हैं, वैसा ही परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाएगा। एंड तो स्कोर वगैरह बहुत अच्छा है एंड आप इन फोन से गेमिंग इजीली कर सकते हो because जो UI है मैजिक UI honor का वो बहुत ही बढ़िया है एंड एंड्रॉइड 14 के साथ इस फोन को लॉन्च किया जाएगा। एंड honor के जो UI में ऑप्टिमाइजेशन है वो कहीं ना कहीं iOS से कंपैरिजन अगर आप करते हो तो मुझे लगता है कि बेस्ट है, आप चेकआउट जरूर कर सकते हो आने के बाद। कैमरास के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं क्योंकि इस फोन का और एक हाईलाइटिंग फीचर जो है वो कैमरा रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे ट्रिपल लेयर कैमरा देखने को मिल रहा है पीछे के साइड में, जो कि अनबीटेबल फोटोज एंड वीडियोस आपको क्लिक करके देगा। हाँ, इस वाले कैमरा में 108 मेगापिक्सल का सेंसर यूज किया गया है जो कि एक प्राइमरी लेंस है, साथ ही साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का आपको एक एक्स्ट्रा सेंसर मिलता है। फ्रंट का जो कैमरा रहेगा वहां पे सेंटर पंचोल के अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा दिया जाएगा, जिनसे आप बहुत ही अच्छे वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हो। ऑल्दो honor 90 सीरीज के अंदर भी हम लोगों ने जो डिस्प्ले देखा या फिर जो कैमरा देखा वो बहुत अच्छे थे, वो ऐसा ही similar like display and camera आपको इसके अंदर भी देखने को मिलने वाला है। ऑल सेंसर्स के साथ साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको इस वाले फोन में देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपको जायरोस्कोप वगैरह बहुत सारे ऐसे भी सेंसर्स दिए गए हैं, ऑल सेंसर्स अवेलेबल है, बट सैडली यहाँ पे आपको कोई 3.5 mm ऑडियो जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता एंड यहाँ पे कोई डुअल स्पीकर नहीं मिलेगा, सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर ही देखने को मिलेंगे। एक बहुत ही शॉकिंग बात यह है इस फोन का जो कि मुझे पता चला है, इंडिया में जो वेरिएंट लॉन्च होगा उसमें आपको चार्जर बॉक्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। बट एक बहुत ही अच्छी बात तो यह है कि इस फोन के अंदर जो बैटरी पैक किया गया है वो 5800 mAh का है। हालांकि देखा जाए तो 6000 mAh तक के सैमसंग के मैंने फोन्स unboxing किए जो कि बड़े बैटरी लेकर आता है, 3 दिन तक चार्ज चले जाते हैं, वैसा ही टाइप का कुछ बैटरी इस बार इस फोन में रहने वाला है। और भाई दबा के इस्तेमाल करो, बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर के साथ 4 nm का प्रोसेसर है तो बैटरी बैकअप भी बहुत ही बढ़िया देगा, सुपर एमोलेड डिस्प्ले। अब यहाँ पे चार्जर का जो मामला है, honor बता रहा है कि इंडियन वेरिएंट में चार्जर नहीं मिलेगा। अब वो अलग से अगर जुगाड़ करते हैं, कोई बंडल का अगर फोन लेते हो तो आपको चार्जर भी लेना है, ऐसा कुछ स्कीम करने का अभी जैसे कि सैमसंग और एप्पल वाले कर रहे हैं वैसा ही करने का कुछ इरादा है इनका। बाकी मैं बता दूं, बॉक्स में एक आपको हेडफोन मिलेगा, कुछ TWS करके ये लोग देने वाले हैं, अब पता नहीं, TWS launch होगा या बॉक्स के अंदर ये लोग TWS import करके देंगे, वो आने के बाद ही आपको पता चलेगा 15 फरवरी को। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, इस फोन का प्राइस honor कितने में इंडिया में लॉन्च करने वाला है। अब मार्केट में अगर देखते हो भाई 30,000 के अंदर सैमसंग का 888 प्रोसेसर के साथ S21 FE आता है, जो कि एकदम तबाही फोन है 30,000 रुपए के अंदर, और मुझे लगता है one of the best phone भी आप इसको बता सकते हो। बाकी OnePlus के भी बहुत सारे सेगमेंट में आते हैं 30,000 रुपया में, iQOO के भी बहुत सारे फोन आपको मिल जाएंगे। ऑल्सो नथिंग भी अपना फोन 2A launch करने जा रहा है 30,000 रुपए के अंदर। तो इन सारी चीजों के कंपेरिजन के साथ honor इसको मे भी हो सकता है 28 से 30,000 के बीच में इंडिया में लॉन्च करे, इतना ही एक्सपेक्टेशन है। अगर इससे ऊपर में जाता है तो मुझे नहीं लगता ये फोन वैल्यू फॉर मनी होगा। बाकी बहुत सारे स्पेक्स अच्छे हैं इस फोन का, बैटरी लाइफ मुझे बहुत अच्छा लगा, जो डिस्प्ले है वो तो भाई अनब्रेकेबल है, अगर चार्जर दे देता है तो भाई मजा ही आ जाएगा। आप बताओ मुझे कमेंट करके आप कितना एक्साइटेड हो इस फोन के लिए और खरीदना चाहते हो कि नहीं, वेट कर रहे हो कि नहीं, वो भी कमेंट में शेयर कर सकते हो। अगर कोई क्वेश्चन है आपके मन में वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। वीडियो पसंद आया लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं honor x9b के unboxing वीडियो में, बहुत ही जल्दी आपके साथ मुलाकात होगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।